हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha gk with akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम paper-1 के 3 मार्कर प्रश्न देखेंगे। करीब नौ दस प्रश्न हम इसके देखेंगे। आंसर को आपको कैसे फ्रेम करना है ये देखिएगा, और हमको कैसे लिखना है, किस तरीके से हमें पॉइंट में लिखना है ताकि हमको full out of full marks मिलें, 3 आउट ऑफ 3 मार्क्स मिलें। आगे बढ़ने से पहले मेरी पहली बार मेरे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। और आप लोगों में से कुछ लोगों के कमेंट मेरे पास आए हुए थे, व्हाट्सएप पे मैसेज आए थे कि प्लेलिस्ट नहीं मिल रहा है आपको मेंस का, तो आप प्लेलिस्ट में जाइएगा, आपको paper-1 पेपर सेकंड करके पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। जैसे आपको एथिक्स मिल गया है, कुछ लोगों को एथिक्स की मिल गई है, ऐसे ही सभी पेपर की पेपर लिस्ट है तो वहाँ आपको मिल जाएगी। साथ ही अगर आप ये जो मैं जिससे वीडियो बना रही हूँ वो नोट्स परचेस करना चाहते हैं, मेरे यही नोट्स हैं, हैंड रिटर्न नोट्स हैं मेरा, अगर आप इनको परचेस करना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सअप कीजिएगा, मैं वहाँ पे आपको पूरी डिटेल दे दूँगी कि नोट्स कितने का है और कैसे मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है युगांतर पर टिप्पणी लिखो। तो युगांतर पर टिप्पणी लिखना है हमको, लगभग 3 नंबर में लिखना है, तो 3 पॉइंट हमको मेनली लिखना ही है। तो युगांतर में टिप्पणी लिखो। नंबर 1, ये एक साप्ताहिक समाचार पत्र है। नंबर 2, 1906 में अनुशीलन समिति के सदस्य वरेंद्र कुमार घोष और भूपेंद्र नाथ द्वारा इसकी स्थापना हुई। नंबर 3, बंगाल में प्रमुख रूप से क्रांतिकारी विचारधारा का इन्होंने विचार दिया। तो युगांतर में क्या हो जाएगा, पहला हो जाएगा एक साप्ताहिक समाचार पत्र था। 1906 में अनुशीलन समिति के सदस्य वरेंद्र कुमार घोष और भूपेंद्र नाथ द्वारा इसकी स्थापना हुई। बंगाल में प्रमुख रूप से क्रांतिकारी विचारधारा का इन्होंने विचार दिया। नेक्स्ट है मित्र मेला पर टिप्पणी लिखिए। तो मैजिनी की तरुण इटली की तर्ज पर स्थापित एक गुप्त संगठन है। 1899 ईस्वी में विनायक दामोदर सावरकर और गणेश दामोदर सावरकर द्वारा इसकी स्थापना हुई। यह संगठन अभिनव भारत का आधार बना। तो मित्र मेला सबसे पहले मैजनी की तरुण इटली की तर्ज पर स्थापित गुप्त संगठन। नंबर 2, 1899 में विनायक दामोदर सावरकर और गणेश दामोदर सावरकर द्वारा स्थापना हुई। यही संगठन अभिनव भारत का आधार बना। नेक्स्ट है इंडियन हाउस पर टिप्पणी लिखिए। तो क्या इंडियन हाउस पर क्या हो जाएगा? नंबर 1, लंदन में स्थापित भारत स्वशासन समिति। नंबर 2, श्यामजी कृष्ण वर्मा द्वारा 1905 में स्थापित। उद्देश्य अंग्रेज सरकार को आतंकित कर स्वराज्य प्राप्त करना। तो इंडिया हाउस पे क्या क्या हो जाएगा? सबसे पहले लंदन में स्थापित भारत स्वशासन समिति। नंबर 2, श्यामजी कृष्ण वर्मा द्वारा 1905 में स्थापित। उद्देश्य क्या है? अंग्रेज सरकार को आतंकित कर स्वराज्य प्राप्त करना। तो इस प्रकार से आपने ये 3 आंसर लिखिए, युगांतर पर टिप्पणी लिखिए, मित्रमाला पर टिप्पणी लिखिए और इंडियन हाउस पर टिप्पणी लिखिए। चलिए अगला देखते हैं। अगला है कामगारा मारू प्रकरण को समझाओ। तो कामगारा मारू प्रकरण में नंबर 1 होगा, कामगारा मार्ट एक जापानी जलपोत था जिसने पंजाब के क्रांतिकारी पोत होगा ये, जिसने पंजाब के क्रांतिकारी बाबा गुरुदिता सिंह सिंगापुर से बैकूम वैकुंबर ले जा रहे थे। कामगारा एक जापानी जलपोत था जिसको पंजाब के क्रांतिकारी बाबा हैं गुरुदिता सिंह सिंगापुर से वैकुंबर ले जा रहे थे। कनाडा सरकार ने उतरने की अनुमति नहीं दी थी। पुनः कलकत्ता बंदरगाह पर सितंबर 1914 में वो लौट आया। कनाडा सरकार ने उन्हें उतरने की अनुमति नहीं दी थी। पुलिस और यात्रियों की बीच मुठभेड़ में इसमें 22 लोग शहीद हो गए। तो कामगारा मारू प्रकरण में हमको तीन पॉइंट लिखना है। तो पहले हम ये लिखेंगे कि ये क्या था। तो कामगारा जो मार्ट एक जापानी जलपोत था जिसमें पंजाब के क्रांतिकारी बाबा सिंगापुर से वैकुंबर ले जा रहे थे, जिसको कनाडा सरकार ने उतरने की अनुमति नहीं दी, जिसके कारण ये कलकत्ता बंदरगाह से सितंबर 1914 में वापस लौट आया। और तीसरा, पुलिस और यात्रियों के बीच मुठभेड़ में 22 लोग शहीद हो गए। अगला है हमारा उदारवादी नेता पर टिप्पणी लिखिए। तो वे नेतृत्वकर्ता जिन्होंने कांग्रेस के प्रारंभिक चरण में नेतृत्व प्रदान किया, कब से कब तक? 1805 से 1905 तक। नंबर दो, सिद्धांत संवैधानिक तरीके से सुधार की मांग की। प्रमुख नेता दादा भाई नौरोजी, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, गोपाल कृष्ण गोखले। तो वे नेतृत्वकर्ता जिन्होंने कांग्रेस के प्रारंभिक चरण में नेतृत्व प्रदान किया। सिद्धांत संवैधानिक तरीके से सुधार की मांग। प्रमुख नेता कौन थे उदारवादी? दादा भाई नौरोजी, सुरेंद्रनाथ बनर्जी और गोपाल कृष्ण गोखले। तो इस प्रकार से हमने ये उदारवादी नेता तीन नंबर में किया। तो हमने यहाँ पे उदारवादी नेता किया और कामगारा मारू किया। इस प्रकार से हमारे ये दो क्वेश्चन तीन नंबर में हुए। अब है हमारा तराइन का द्वितीय युद्ध लिखो। तराइन के द्वितीय युद्ध में नंबर वन युद्ध ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में लड़ाई पृथ्वीराज चौहान और शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी के बीच लड़ी गई। इस युद्ध को भारतीय इतिहास का एक विशेष मोड़ माना जाता है। इस युद्ध में मुस्लिमों की विजय और राजपूतों की पराजय हुई। तो ये आपका हो गया तराइन का द्वितीय युद्ध। अब है आपका अश्वघोष पर टिप्पणी लिखिए। तो अश्वघोष बौद्ध महाकवि तथा दार्शनिक थे। जन्म इनका अयोध्या, साकेत अयोध्या में हुआ। माता का नाम सुर्णाक्षी था। चतुर्थ बौद्ध संगीति की इन्होंने अध्यक्षता की। तो इस प्रकार से आपने ये तराइन का द्वितीय युद्ध लिखा। इसी प्रकार से आप तराइन का प्रथम युद्ध भी लिख लीजिएगा। तो युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में लड़ाई पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच, जिसमें मोहम्मद गौरी की हार हुई और वह भाग गया था। अश्वघोष पे आपने लिख दिया, अश्वघोष लिख दिया। यहाँ पे आप चाहें तो एक बुद्ध चरित इनकी एक रचना भी लिख सकते हैं। अश्वघोष द्वारा बुद्ध चरित लिखी गई, तो रचना करके आप अश्वघोष के बारे में ये भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट है ईश्वर चंद्र विद्यासागर पर टिप्पणी लिखिए। तो जन्म 1820 ईस्वी में घटल पश्चिम बंगाल में, मृत्यु अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में कोलकाता में। बचपन का नाम ईश्वर चंद्र बंदोपाध्याय। अठारह छप्पन ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह इन्होंने कानून पारित किया, जो इसका इनका मेन काम है। तो जन्म 1820 में घटल पश्चिम बंगाल में, मृत्यु अठारह सौ इक्यानवे में, बचपन का नाम ईश्वरचंद बंदोपाध्याय, अठारह सौ छप्पन ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह कानून पारित किया। तो इस प्रकार से ये इनका एक ईश्वर ईश्वरचंद विद्यासागर पर टिप्पणी हो गई या घोष पर टिप्पणी हो गई, और ये हमने तराइन का द्वितीय युद्ध लिख लिया, और इसी प्रकार हम तराइन का प्रथम युद्ध भी लिख लेंगे। तो इस प्रकार से हमारे ये क्वेश्चन कंप्लीट हुए। फ्रेंड्स, ये मेरे नोट्स हैं जिनकी प्राइस इनके सामने लिखी हुई है, जिनसे मैं पढ़ा रही हूँ वही मेरे नोट्स हैं। तो आप अगर इनको चाहें तो परचेज़ कर सकते हैं। आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं इस नंबर पे अगर आपको नोट्स के बारे में कोई जानकारी लेना है। और टेलीग्राम और whatsup group से जुड़ जाइएगा। telegram group में मैं एक जल्दी ही टेस्ट सीरीज़ स्टार्ट करने वाली हूँ मेंस के लिए, तो आप प्लीज़ उसमें ज्वाइन हो जाइएगा। लिंक से आप उसको जुड़ सकते हैं उसमें। और अगर आप लिंक से अगर ऐड नहीं हो पा रहे हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप कीजिएगा, तो मैं आपको ग्रुप में ऐड कर लूँगी। और अपनी पढ़ाई करते रहिएगा, मेंस पढ़ते रहिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.